अस्सलाम वालेकुम दोस्त, आज मैं आपको Leader Command को के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से हम लोग कुछ सिमत, कोई डायरेक्शन वगैरह लगा सकते हैं। तो दोस्त आओ मैं autocad के अंदर आपको उसे बताऊं। तो उसकी शॉर्ट की जो है वो है LE inter करने के बाद आपने जिस साइड पे एरो का हेड रखना है आप सबसे पहले उधर क्लिक करेंगे। जैसे ये देखो मैंने इस साइड पे रखा और इधर आके क्लिक किया, और ऐसे अगर मीन के मैंने ये ऊपर को एरो का हेड देना तो जो मैं पहले क्लिक करूंगा तो वहां पे आके मैं पहले क्लिक करूंगा तो LE inter करके तो इस साइड पे मैंने रखना, जिस साइड पे मैं पहले क्लिक करूंगा तो जो आपका एरो का हेड है वो उसी साइड पे लगेगा। इंटर करने के बाद ये आपका एक तो तरीका ये हो गया कि एरो की सिम्मत आप कैसे और किस साइड पे लगा सकते हैं, यानी कि आप डायरेक्शन कैसे जो है वो फील कर सकते हैं। तो इसकी जो शॉर्ट की है वो दोस्त है LE inter लिखने के बाद आपने इंटर करना है और इसको आपने ये कर देना है जिधर आपने क्लिक करना है। तो दोस्त इस तरह आपने अगर एरो का हेड जो है वो बड़ा करना है तो आप उसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद CH लिखकर यानी कि प्रॉपर्टी इंटर करेंगे तो इधर आपके ये जो एरो का हेड है वहाँ ये एक एग्जाम्पल है, इधर लिखा हुआ है 5.5 फीट यानी कि 5 1/2 इंचेस। तो आपने क्या करना है, आप इसको कर देते हैं, एक एग्जाम्पल है कि मैं इसको 1 फीट कर देता हूँ। 1 फीट करने के बाद मैंने क्या किया, इसको इंटर किया तो ये देखो वो बड़ा हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, मैंने इसको और मजीद करना है तो ये कोने के अंदर देखो मैं क्या कर रहा हूँ, 1.5 मैं फिट लिखने लगा हूँ। करने के बाद वो देखो कि वो और मजीद बड़ा होता जा रहा है। तो आपने करना क्या, जो लाइन एरो है वहां पे आके ये जो एरो का साइज है सिलेक्ट करने के बाद इधर आकर आप उसका जो है वो साइज जो है एरो का हेड जो है वो बड़ा कर सकते हैं। तो दोस्त ये किस लिए होता है मैं आपको बता रहा हूँ कि ये अक्सर ड्राइंगों के ऊपर इस तरह का ये LE कर लिख कर उन्होंने इंटर करके नॉर्थ लिखा होता है, जो जैसे इस तरीके से लिखा जाता है LE करके इंटर करें और यहाँ पे आके आपने क्या करना है NORTH north लिख देना। नॉर्थ लिखने के बाद आपने इसको इस एरो के पास का लेके जाकर SC inter करें और इसको सिलेक्ट करें और 0.50 करें, यानी कि उसका स्केल जो है वो ऑफ कर लेना है। और मैं इसको मजीद कर देता हूँ और इसको मैं मजीद सेम कर देता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद 0.50 लिखने के बाद और इंटर करूँगा तो वो आपका जो है वो साइज जो है वो टेक्स्ट का छोटा होता जाएगा। तो इस तरह का दोस्त उन्होंने क्या किया होता है, ये बता रहा होता है कि हमारा जो है ये शुमाल इस साइड पे ड्राइंग के ऊपर जो है ये मार्क करना बहुत ज़रूरी होता है और इसके तरीका कार इधर है। बाज़ दफ़ा ये लिखा उन्होंने क्या किया होता है कि मैंने एन इसको जो है वो जस्ट एन लिख देता हूँ, इसका भी मतलब यही है कि ये आपको नॉर्थ मार्क कर रहा है। अक्सर ड्राइंग के ऊपर लिखा होता है यही चीज़ एन दिया होता है, ठीक है। तो एरो का जो होता है वो डायरेक्शन दी होती है जो हम लोग जिसे हम लीडर की मदद से लगाते हैं। तो ये लगाना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमारी ड्राइंग पढ़ने वाले को पता चले कि हमारा जो नॉर्थ है वो इस साइड पे है। और अक्सर रोड के ऊपर, सड़कों के ऊपर भी ये चीज़ लिखी होती है। तो ड्राइंग बनाते हुए आप इसके ऊपर जब उसकी डायरेक्शन कोई भी देंगे तो आपने लीडर की कमांड से LE लेकर इंटर करके और ये आपका वो लीडर की कमांड इस तरह यूज कर सकते हैं, इस तरह एरो लगा सकते हैं। तो जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, आपने देखा होगा कि ये सीढ़ी एक एग्जाम्पल है, ये सीढ़ी बनी हुई है। तो इसके ऊपर भी उन्होंने क्या किया होता है कि ये उसके स्टेप में लगा के बता रहा हूँ आपको कि ये आपके स्टेप है। एक मिसाल के तौर पर उन्होंने इस सीढ़ी को कैसे यहाँ पे नॉर्थ को सॉरी लीडर को कहाँ कैसे यूज करते हैं। तो मैंने एक आपको समझाने के लिए एक फ्री हैंड जो है वो एक सीढ़ी बना लिया है। तो इसके ऊपर एक एग्जांपल है कि आप यहाँ पे चढ़ रहे हैं तो वो क्या कर रहा है कि यहाँ पे वो क्या करता है LE लेकर इंटर करने के बाद उन्होंने क्या किया, ये वो एरो जो है वो लीडर जो है वो लगा दिया। और इधर आके उसने क्या किया कि इधर आके वो मैं इसको मूव करने लगा हूँ, कॉपी करने के बाद मैंने इसको मूव किया, मूव करने के बाद यहाँ पे आके मैंने क्या किया, मैंने UP up रख दिया। तो यानी कि ये बता रहा है कि इधर से आप सीढ़ी जो है वो चढ़ रहे हैं। तो उसका मैं साइज छोटा करने लगा, सिलेक्ट करने के बाद जैसे मैंने पहले बताया 0.50 कर दिया और ये जो है ये आपका जो है ये बता रहा है कि ये स्टेयर है और इधर से हम लोग अप हो रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरह आप एरो का साइज जो है वो इसको सिलेक्ट करें, छोटा भी कर सकते हैं। इसको मैंने सिलेक्ट किया, ये पहले है अपना 5 है, 5 से बड़ा 2 है। तो इसके बाद मैं क्या करता हूँ, मैं इसको 3 मतलब है कि कर लेता हूँ इंचेस, और उसके अगर मज़ीद छोटा करना है तो मैं इसको 2 इंचेस कर लेता हूँ। बस ये आपने लाइन एरो के अंदर आपने नोट करना और इंटर करना है। और ये चीज़ ये आप बेसिकली ये लीडर की मदद से हम लोग किसी को आगाह करते हैं कि उसकी सिम्मत बताने के लिए कि ये इस साइड पे फलां सिम्मत है। और ये आप ये ड्राइंग जो बनाते हैं रोड की उसके ऊपर भी आप यही चीज़ लिखी होती है। और ऐसे ही मैं इसको मिरर करता हूँ, एक एग्जाम्पल है ऊपर की साइड पे, तो ये इस साइड पे मैं अगर आप इसको डाउन हो रहे हैं आप ऊपर वाले फ्लोर से, तो वहां पे भी आप इसी सिंबल को आप या इधर लिखेंगे डाउन, यानी कि ये आपको हाईलाइट कर रहा है कि मैं हम लोगों ने इधर को उतरना है। और ये है। और इसी तरह आपने अगर किसी सिम्मत जाना है, रोड के ऊपर आपने लिखा होगा या रोड की मैप बनाते हो, वहां पे भी आपने क्या करना है, LE लेकर इंटर लेकर और इधर आपने वो टेक्स्ट दे देना है कि जिस साइड पे आपने जाना है। तो इधर आप वो बेसिकली बता रहा है कि वो इस साइड पे है, जैसे इसका एरो का हेड है। तो यही चीज अगर आप दोस्त करेंगे तो आपकी इस ऊपर जो है वो टूल बार, वहां पे भी यही चीज जो है वो लीडर की पड़ी हुई है, आप ऊपर से भी ले सकते हैं। तो लीडर का यूज करने का तरीका का दोस्त मैंने आपको बता दिया है और उसकी शॉर्ट की मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, LE inter, और ये मीन के मैंने लीडर की लाइन लगा दी। जो आपका पहला क्लिक होगा जिस साइड पे करेंगे पहला पॉइंट, इसका हेड उसी साइड में होगा। तो दोस्त ये आपको आपकी नॉर्थ लगाने के लिए, सीढ़ियों का अप डाउन लिखने के लिए और रोड के ऊपर किसी शहर का, किसी कंट्री का, किसी भी मतलब के डायरेक्शन का, किसी भी सिम्मत का ये बताने के लिए उसकी डायरेक्शन, इसलिए ये इसको यूज किया जाता है ये नॉर्थ वगैरह लिखने के लिए। तो दोस्त ये एक autocad की बड़ी जो है वो एक कमांड थी जो लोगों को यूज़ करने के लिए यूज़ करना नहीं आ रही। तो दोस्तों मैंने आपको ये वाज़ेह करके बता दिया। अगर किसी दोस्त को नहीं समझ आई तो वो मुझे कमेंट्स के अंदर या मीन के कॉल करके मेरे दिए हुए नंबर पे पूछ सकता है। तो दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।